लग रहा है ना एकदम बढ़िया बाहर जैसा सूप और आप यकीन नहीं करेंगे इसमें मैंने कोई भी क्रीम का यूज नहीं किया है कोई कॉण स्टार्श का यूज नहीं किया है एकदम बेसिक घर पे पड़े हुए इंग्रेडियंस से मैंने सूप को बनाया है और specially वो color कैसे आए जो हमें बाहार restaurants में मिलता है उसका भी मैं आपको एक trick बताऊंगी तो इसके लिए आपको पूरी recipe जो है वो देखनी पड़ेगी ताकि आप इतना ही तेस्थी और साथी साथ healthy soup बना सके क्योंकि ये winters का time है और सब लोग जो है वो soups को crave करते हैं तो ये हमारी soup series का सबसे पहला soup है जो की है tomato soup वो भी बिना cream या फिर बिना corn starch के तो फिर चलिए देख इस बात की है इसको हम बनाना शुरू करते है तो इसके लिए हमने ले लिया है सबसे पहले beetroot जो की मैंने एक लिया है और बारीक चॉप कर दिया है तेजपत्ता एक ले लिया है चार कल्या लैसन की ले ली है एक प्यास ले लिया है डेड क्यारट ले ली है और साथी साथ ले लिये है यहाँ पर मैंने टमार्टर जो कि मैंने थोड़े कम खट्टे वाले टमार्टर लिए है तो काजर को फाइंडी चॉप कर दिया है और जो ऑनियन यानि की प्यासता उसकी जूलियन्स काट दिये है अब हम फटाफट से कुकर रख देते हैं ग्यास पे एक छोटा चमज तेल डा देना है इसके अंदर तेज पत्ता यानि की बे लीफ और उसके बाद हम डाल देंगे इसके अंदर गार्लिक कलव्स यानि की लहसन की कलियां जो की चार्ली है फिर डाल देना है एक प्यास जिसको हमने जूलिंस में काट लिया था थोड़ा सा इसको हिला देंगे और बहुत हलका से इसको पकाएंगे फिर उसके बाद इसको बिल्कुल भी हम प्यास को जनने नहीं देना है यानि कि बहुत हलका सा सौटे करने के बाद उसके अंदर एकदम बारी को टीवी गाजर बारी कटा हुआ पीट डाल देना है अब जो कलर आता है हमारा वो आता है इस बीटूट की मदद से जो साथी साथ हेल्दी भी होता है और टेस्ट भी आठ करता है हमारी सूप में डाल देंगे नमक स्वाइद के अनुसार आदा कब जितना पानी डाल देंगे और इसको धक कर हमें पकाना है थोड़ी देर यानिकि जो हमारा बीट है और हमारी गाजर जो है वो जो है एकदम उसका कच्छापन चला जाए इसके लिए हम इसको ढख कर 5-10 मिनिट तक पकाएंगे हम इसमें टामाटर जो है वो बाद में डालेंगे क्योंकि टामाटर हरके खटे होते हैं तो खटाई पे जो है ना बीट रूट और साथी साथ गाजर इतना बराबर से पकते नह हमें कोई बारी काटनी की जरुवत नहीं है क्योंकि इसको आट देंड हमें ग्राइंडी करना है इसलिए मोटे मोटे पीसस काट रहे हैं अब जो है पांच से 10 मिनिट हो गए है तो हम जो है वो लिड रिमूव कर दिया है अब देख सकते हैं यह आल्मोस्ट पक चुका है ब हमने अल्जडी आदा कब तो पानी डाली दिया था हम डेड का पानी और डाल देंगे तब हमने पानी डाल दिया है और अब हम जो है कुकर को बन कर देंगे यानि उसका धकन लगा देंगे और इसको चार से पांच विसल्स तक मीडियम फ्लीम की उपर पकाना है तमाटर को जादा टाइम नहीं लगता है पकने में और हमारा जो बीचूट और जो काजर मिलादा वो पक चुका है इसलिए हम इसे चार से पांच विसल्स की पकाना है अब हम इसको जो है वो अन लिड कर रहे हैं अनिके ठकन हटा रहे हैं तो आप देख सकते हैं सब कुछ हमारा मिक्शर है वो रेडी हो गया है हम इसको फटा फट से चान लेंगे एक छणनी के अंदर तो जो है आप बाद में चानने के बाद जो है इसका आप कंसिस्टेंसी अजेस्ट कर सकते हैं अगर आपको थिक जैसा हमें रेस्टरांट में मिलता है वैसा सूप चाहिए तो आपको से आप अजेस्ट कर सकते हैं पाने की मात्रा को आप देख सकते हैं चंड के हमारा सूप एक तम बढ़िया रेडी हो गया है और अब हम डाल देंगे इसके अंदर एक चौधा चोटा चमच काली मची का पाउडर और डाल देंगे इसके अंदर नमक स्वात के अनुसार हम इस जरूरत नहीं है कुछ भी चीनी आट करने की अगर आपको फिर भी आट करनी है चीनी तो इस आपके उपर है पूरी आपकी चॉइस है तो अब देख सकते हैं हमारा सूप बनके रही हो गया है यह आप परफेक्ट पार्टी में या फिर घर पे अगर आपके गैस्ट आ रही कीजिएगा इस विंटर्ज में और मुझे कॉमेंट करके जरूर से बताएगा कि आपको रेश्पी कैसी लगी है और साथी साथ लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कूर ना बूले तब तक कि रिए एंजॉई विंटर्ज जैहिंद